नमस्कार, मैं पूजा, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Saachi Baat में। आज के इस वीडियो में मैं बात करने जा रही हूँ asiangames 2023 के बारे में, तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक ज़रूर देखें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें ताकि चैनल के सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। तो अधिक समय ना लेते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। भारत ने पहली बार 107 मेडल जीतकर नाइनटीन्थ एशियन गेम्स में अपना चौथा स्थान बना लिया है। 8 अक्टूबर को शाम साढ़े पाँच बजे होंगजाओ में हुई क्लोजिंग सेरेमनी में श्रीजेश ने भारतीय ध्वज थामा। खिलाड़ियों की शानदार उपलब्धियों और चीन की सांस्कृतिक विरासत के जश्न के साथ यह मंत्रमुग्ध कर देने वाला कार्यक्रम संपन्न हुआ। लगभग अस्सी हजार दर्शकों की क्षमता वाले बिग लोटस स्टेडियम में 45 देशों के एथलीटों ने दो सप्ताह से अधिक समय तक प्रतिस्पर्धा करने के बाद विदाई ली। एशियाई ओलंपिक परिषद के कार्यवाहक प्रमुख रणधीर सिंह ने चीन के प्रधानमंत्री और अन्य गणमान्य व्यक्तियों की उपस्थिति में एशियाई खेलों के 19वें सत्र के समापन की घोषणा की। भारत के लिए होंगजाओ एशियन गेम्स यादगार हो गया है। भारत ने पहली बार 100 से अधिक मेडल जीतकर इतिहास रचा है। भारत ने 107 मेडल के साथ एशियन गेम्स में अपने अभियान का समापन किया। भारत ने 28 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मेडल जीतकर कुल 107 पदक जीते हैं। बता दें कि इससे पहले भारत ने 2018 में 70 पदक जीते थे, जिसमें 16 गोल्ड पदक थे। भारत ने 14वें दिन यानी शनिवार को गोल्ड मेडल का सिक्सर मारा और कुल 12 मेडल देश के नाम किए। आखिरी दिन भारत की मेंस क्रिकेट टीम ने गोल्ड मेडल पर कब्जा जमाया। वहीं कबड्डी में भारतीय पुरुष और महिला टीम चैंपियन बने। बैडमिंटन में पुरुष युगल स्पर्धा में भारत को गोल्ड मेडल मिला। वहीं तीरंदाजी के पुरुष और महिला व्यक्तिगत स्पर्धा में भारतीय तीरंदाजों ने गोल्ड पर निशाना साधा। मंगलवार यानी कि 10 अक्टूबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एशियन गेम्स में पदक जीतने वाले सभी एथलीटों से नई दिल्ली में मिलेंगे। टीम Saachi Baat सभी पदक जीतने वाले एथलीटों को हार्दिक बधाई देता है और उनका अभिनंदन करता है। आशा करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। खेल जगत और देश विदेश की सभी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल Saachi Baat के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।